तो बिहार में दो राज्यसभा सीटें खाली हुई हैं, मीसा भारती और विवेक ठाकुर के सांसद बन जाने के बाद। तो ये सीटें किसके हिस्से जाने वाली हैं, ये आज आपको बताने का प्रयास करेंगे। क्या कुशवाहा वोटरों को आकर्षित करने के लिए Upendra Kushwaha जो चुनाव हार गए उनके हिस्से ये सीट जा सकती है? आर के सिंह या रमा देवी के हिस्से क्या ये सीट जा सकती है? Nitish Kumar किसके नाम पर तैयार होंगे, वो क्या चाहते हैं? इन सभी बातों पर विस्तार से बात करने के लिए हमारे साथ जुड़ेंगे हमारे वरिष्ठ साथी पंकज जी। पंकज जी, बिहार लगातार सबकी नज़रों में बना हुआ है, पहले किंग मेकर, फिर मंत्रिमंडल और अब आ गई हैं दो राज्यसभा सीटें। इनका क्या होने वाला है, लोग बिहार के जानना चाहेंगे, किसके हिस्से ये सीटें जाने वाली हैं?
देखिए, आपको इस सवाल का जवाब देने से पहले ये बताना चाहेंगे कि दरअसल लोग ये जानना चाह रहे हैं कि Upendra Kushwaha एनडीए में बने रहेंगे या एनडीए छोड़ करके आरजेडी में चले जाएंगे।
जी।
ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि Upendra Kushwaha चुनाव हारने के बाद उन्होंने बड़ा साफ तौर पर कहा है कि ये सबको पता है कि वो चुनाव हारे हैं या हराए गए हैं।
हम्म।
और आपको ये बता दें कि ये उनका बहुत बड़ा स्टेटमेंट है।
हम्म।
सवाल ये उठता है कि Upendra Kushwaha की पार्टी को एक सीट मिली थी और वो भी सीट Upendra Kushwaha हार गए, और हारने की वजह जो मेरे पास जानकारी आ रही है, क्योंकि ये ये जानकारी बेहद इंपॉर्टेंट है कि Upendra Kushwaha का ये मानना है, हमें जो सूत्रों से जानकारी मिली है उसके मुताबिक औरंगाबाद में सुशील सिंह जो कि चुनाव हारे, सुशील सिंह ने Upendra Kushwaha के को हराने की तमाम तैयारियां पूरी कर दी। दरअसल आप पूछेंगे कि ऐसा हुआ क्यों, आप ये पूछ सकते हैं।
जी।
तो दरअसल ये हुआ इस तरीके से कि सुशील सिंह के विरोध में उतरे कौन? अभय कुशवाहा, जिनको अभय सिन्हा कहते हैं, कुशवाहा जाति से आते हैं। लालू प्रसाद ने <coughs> एक नया प्रयोग किया और जो मिनी चित्तौड़गढ़ कहा जाता औरंगाबाद, वहां पर सुशील सिंह की हालत खराब हो गई। आप समझिए, चार बार से चुनाव जीते थे, इस बार वो हार गए।
हम्म।
अब चार बार से जीते थे, इस बार हार गए, तो सुशील सिंह को ऐसा लगा कि Upendra Kushwaha अगर मेहनत किए होते औरंगाबाद में तो सुशील सिंह चुनाव जीत सकते थे। तो जैसे ही चुनाव संपन्न हुआ, क्योंकि आपको याद होगा पहले ही फेज में औरंगाबाद में चुनाव था, और जैसे ही चुनाव संपन्न हुआ उसके बाद सुशील सिंह जो है शायद समझ गए होंगे, ऐसा Upendra Kushwaha कैंप के लोग कह रहे हो कि कोई भी उम्मीदवार समझ जाता है कि वो जीत रहा है या हार रहा है, आभास हो जाता है।
बिल्कुल। आभास हो जाता है जी।
तो उसके बाद सुशील सिंह को यह लगा, जैसा कि Upendra Kushwaha के कैंप से मेरे पास खबर आ रही है कि Upendra Kushwaha ने उनके क्षेत्र में उतना प्रयास नहीं किया जितना उनको करना चाहिए था।
हम्म।
अगर वो ठीक से प्रयास किए होते तो कुशवाहा वोट एनडीए का वोटर था, बहुत हद तक सेंधमारी की जा सकती थी और सुशील सिंह की जीत सुनिश्चित हो सक, हो सकती थी। और इसी चक्कर में Upendra Kushwaha ने क्या किया कि आ, ये हाँ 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 हाँ।
सुशील सिंह ने, सुशील सिंह फिर बदला लेने पहुंचे होंगे ऐसा?
तो इसलिए सुशील सिंह ने क्या किया कि पवन सिंह को उकसा दिया। ऐसा Upendra Kushwaha के कैंप के लोगों का मानना है।
अच्छा।
ये मैं आपको बता दूं कि पवन सिंह को उकसा दिया। पवन सिंह जो कि आरा से लड़ना चाहते थे, आरा छोड़ करके काराकाट पहुंच गए और सिर्फ पवन सिंह को उकसाया ही नहीं बल्कि तमाम तरह की लॉजिस्टिक्स की भी व्यवस्था कर दी, क्योंकि आरा औरंगाबाद से काराकाट सटा हुआ है।
हम्म हम्म हम्म
तो पवन सिंह चुनावी मैदान में उतर गए और उनके पीछे सुशील सिंह काम कर रहे थे, क्योंकि सुशील सिंह Upendra Kushwaha से बदला लेना चाह रहे थे, क्योंकि Upendra Kushwaha ने सुशील सिंह के लिए औरंगाबाद में उस तरह का कैंपेन कैंपेन नहीं किया,
हम्म। और ऐसा Upendra Kushwaha कैंप का आरोप है।
ऐसा Upendra Kushwaha कैंप का मानना है। यही मैं आपसे कहना चाह रहा हूं।
जी जी।
इस तरह की बात वो लोग मानते हैं, उनका इस तरह का से मानना है।
और इससे जो नाराजगी उपजी है उससे अब ये नए सवाल खड़े हो गए हैं कि क्या Upendra Kushwaha एनडीए में रहेंगे, और इससे एक और नया सवाल बनता है कि उनको रोकने के लिए क्या जो दो राज्यसभा सीटें खाली हुई हैं उसमें से एक सीट Upendra Kushwaha को दी जा सकती है, क्योंकि कुशवाहा वोटर नाराज है, ये चुनाव में साफ तौर पर नजर आया है, तो एक उसके लिहाज से भी सिंबॉलिक ये प्रदर्शन हो सकता है।
तो आ, देख देखिए, ये जो बात आप कह रहे हैं, एक्चुअली आपका सवाल बिल्कुल सही है, और सवाल इस लिहाज से सही है कि पहले ही लालू प्रसाद ने कुशवाहा वोट बैंक को तोड़ने के लिए आठ लोगों को चुनावी मैदान में उतार दिया।
जी।
दूसरी बड़ी बात इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप देखें कि सम्राट चौधरी भी BJP में बड़े नेता हैं और कुशवाहा समाज से आते हैं, लेकिन सम्राट चौधरी का जादू बहुत हद बहुत हद तक दिखाई नहीं पड़ा चुनाव में। तो सवाल ये उठता है कि विधानसभा चुनाव में अगर आप कुशवाहा वोट बैंक को साधे नहीं रखेंगे तो इसका अच्छा खासा नुकसान आपको साफ दिखाई पड़ेगा।
जी।
जहां तक सवाल है 2020 के चुनाव का, तो Tejashwi Yadav और कांग्रेस के साथ मिलकर के और साथ अगर आप कहें तो लेफ्ट के साथ मिलकर के इन लोगों ने बड़ी हालत खराब कर दी थी एनडीए की। बड़ी मुश्किल से ये लोग कुछ मार्जिन से महज 12,000 वोट पूरे प्रदेश स्तर पर सिर्फ बारह बारह हजार वोट आप जान लीजिए एनडीए को ज्यादा आया हुआ और तब सरकार बनी।
हम्म।
तो आप समझ लीजिए अगर स्थितियां इस तरह की हों तो निश्चित तौर पर इस लोकसभा चुनाव का परिणाम एनडीए के लिए एक वार्निंग है।
जी।
एनडीए कभी नहीं चाहेगी कि Upendra Kushwaha एनडीए का साथ छोड़ करके उधर चले जाएंगे, क्योंकि Upendra Kushwaha चले गए उधर तो कुशवाहा के बीच में बड़ा साफ मैसेज रहेगा कि अब कुशवाहा को आरजेडी के तरफ चले जाना चाहिए।
हम्म। हम्म।
कुशवाहा चूंकि एनडीए का परंपरागत वोटर माना जाता है, इसलिए कुशवाहा वोट बैंक को साधे रखने के लिए Upendra Kushwaha को कुछ तो कुछ देना ही पड़ेगा।
हम्म। जी।
और ये जो मैं आपको कहानी कह रहा था, Upendra Kushwaha पूरा रिपोर्ट लेकर के एनडीए के नेताओं से मिले हैं, बड़े नेताओं को हर मामले से अवगत, हाँ शिकायत दर्ज करा दी है, हर मामले से अवगत करा दिया है।
अच्छा, आपने शिकायत दर्ज करा दी है।
इसलिए Upendra Kushwaha ने यह स्टेटमेंट भी दिया कि मैं हारा नहीं हूं, हराया गया हूं।
हम्म।
इसलिए सवाल ये उठता है कि क्या BJP उनको प्लेकेट करेगी? क्या सवाल ये उठता है कि जो एक राज्यसभा की सीट उनको दी जा सकती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि विधानसभा का चुनाव भी है और विधानसभा के चुनाव में कुशवाहा वोटरों की अहमियत समझी जा सकती है।
हम्म।
अभी देखिए, कुशवाहा वोट बैंक को साधने के लिए आठ कुशवाहा उम्मीदवार को उतार करके लालू प्रसाद जो कि जीरो सीट पर थे 2019 में, वो चार पर पहुंच गए और महागठबंधन दस सीटें जीत गया। तो अब आप समझिए, नौ जीता, एक निर्दलीय पप्पू यादव, उनको भी आप महागठबंधन में काउंट करिए। अब सवाल यह उठता है कि अगर कुशवाहा को लग जाएगा कि उनके लीडर्स को कुछ दिया नहीं जा रहा है एनडीए में, मंत्री भी नहीं बने और राज्यसभा की सीट भी नहीं मिली, तो निश्चित तौर पर कुशवाहा वोट बैंक फिर एनडीए के साथ क्यों रहेगा?
हम्म। जी।
ये एक सवाल उठता है। मुझे लगता है Nitish Kumar, जिनका आधार वोट बैंक कुशवाहा समाज भी रहा है, लव कुश रहा है, वो भी इस बात पर ध्यान देंगे और BJP भी इस बात पर ध्यान देगी।
लव कुश। हम्म।
वैसे ये कहा जा सकता है कि सम्राट चौधरी तो कुशवाहा समाज से ही है, लेकिन मुझे इस पर गहरा शक है, बड़ा शक है, क्योंकि लोकसभा चुनाव में जो परफॉर्मेंस की उम्मीद सम्राट चौधरी की मौजूदगी की वजह से ये समझी जा रही थी कि बिहार में ऐसा ऐसी सफलता मिल सकती है, वैसी सफलता मिलती हुई तो दिख नहीं रही है।
जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल, वोट कितने खींच पा रहे हैं आप, ये आपको नेता बनाता है, ये तय करता है कि आप कितने बड़े नेता हैं।
इसलिए उपेंद्र हाँ इसलिए Upendra Kushwaha को राज्यसभा की सीट दी जा सकती है। जो कहा जा रहा विवेक ठाकुर वाली सीट Upendra Kushwaha को मिलेगी, या जो मीसा भारती वाली सीट है वो वो Upendra Kushwaha को मिलेगी।
हम्म।
तो क्या विवेक ठाकुर वाली सीट किसको मिलेगी? आर के सिंह को मिलेगी कि रमा देवी को मिलेगी?
ये अगला सवाल यही था।
ये भी एक बड़ा सवाल है, क्योंकि देखिए रमा देवी भी वैश्य समाज से आती हैं, रमा देवी का टिकट कटा है।
जी। हम्म।
जहां तक सवाल है वैश्य समाज से संजय जायसवाल भी आते हैं, वो भी मंत्री नहीं बने हैं। तो वैश्य समाज को साधे रखने के लिए क्या रमा देवी को राज्यसभा से लाया जा सकता है, या आर के सिंह जो कि राजपूत के भी कोई एक हाँ ए, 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 ए मंत्रिमंडल में जगह नहीं मिली है, तो क्या आर के सिंह जो कि बेहतरीन परफॉर्मर माने जाते थे, क्या उनको भी राज्यसभा के जरिए लाया जा सकता है?
हम्म। राजपूतों की नाराजगी का आप जिक्र उस दिन कर भी रहे थे कि मंत्रिमंडल में भी कोई जगह नहीं मिली। हम्म।
इसकी भी चर्चा बहुत जोरों पर है, क्योंकि एक बात मैं आपको बताना चाहूंगा कि Nitish Kumar तो कुछ और सोच रहे हैं।
हम्म।
Nitish Kumar के दिमाग में यह चल रहा है कि जिस किंग महिंद्रा को, जो कि दवा व्यवसायी बताए जाते थे और बड़े व्यवसायी बताए जाते थे, उनके भाई भोला शर्मा को वो राज्यसभा में भेज सकते हैं, इसकी भी चर्चा है।
हम्म।
क्योंकि जहानाबाद में Bhumihar vote bank turn out नहीं हुआ इनके फेवर में, इसलिए जहानाबाद जेडीयू हार गई। वहां पर भोला शर्मा ने बहुत मेहनत किया। अब भोला भोला शर्मा को इनाम देने के लिए जेडीयू के अपने कोटे से उनको राज्यसभा भेज सकती है, ये भी सवाल उठ खड़ा हो रहा है।
मतलब आप ये दो सीटें हैं और चार नाम अब तक हम गिन चुके हैं, Upendra Kushwaha का, रमा देवी का, आर के सिंह का और भोला शर्मा।
हाँ। हाँ।
दो सीटें चार नाम। इसके ऊपर जो सबसे बड़ा सवाल है, ये चार नाम तो हैं, पर Nitish Kumar क्या चाहते हैं वो आप बता रहे हैं कि वो भोला शर्मा उनके दिमाग में चल रहे हैं, और Nitish Kumar से अब जो फिलहाल हालात हैं उसमें बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, चाहे वो केंद्र हो, केंद्र में तो वो मान गए हैं, चर्चा थी चार मंत्री, दो मंत्री में वो संतुष्ट हो गए हैं, फिलहाल संतुष्ट नजर आ रहे हैं, अंदर नाराज हो, दिमाग में क्या चल रहा है वो अलग विषय है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे में राज्यसभा में तो उनका से और बढ़ जाएगा, तो बड़ा खेल हो सकता है फिर तो।
हम्म। नहीं, मैं वही कह रहा हूं, इसलिए BJP के सामने गंभीर चुनौती है।
हम्म
BJP के सामने गंभीर चुनौती इसलिए भी है कि अगर आप अगर आप Upendra Kushwaha को शामिल नहीं करेंगे तो Upendra Kushwaha आरजेडी कैंप में जा सकते हैं और ये बहुत बड़ा नुकसानदायक साबित हो सकता है।
हम्म जी। हम्म
और जहां तक Upendra Kushwaha का सवाल है, देखिए विधानसभा चुनाव में तो हार और जीत का फासला क्या होता है, हजार वोट, दो हजार वोट, पांच हजार वोट, और इससे हार जीत होती है।
बिल्कुल।
Upendra Kushwaha की अपनी पार्टी है और उनके कार्यकर्ता हर जिले में, हर प्रखंड में चार छह दस तो हैं ही, और ये एक बड़ा नुकसान साबित हो सकते हैं, बड़ा नुकसान कर सकते हैं एनडीए का अगर Upendra Kushwaha को कुछ दिया नहीं गया तो।
अच्छा।
इसलिए यह कहा जा रहा है कि Upendra Kushwaha को साधना बहुत जरूरी है और कुशवाहा में बड़े नेता के तौर पर Upendra Kushwaha को देखा जाता है, इसलिए Upendra Kushwaha को कुछ नहीं दिया जाना ये एनडीए के लिए कदापि उचित नहीं होगा। इसलिए ये कहा जा रहा है कि चूंकि विधानसभा चुनाव है और विधानसभा चुनाव को देखते हुए Upendra Kushwaha को कुछ ना कुछ देना पड़ेगा, अगर नहीं दिया गया तो निश्चित तौर पर विधानसभा चुनाव में दिक्कत होगी।
अच्छा, जैसे ये Upendra Kushwaha का आप नाम ले रहे हैं, तो Upendra Kushwaha को एनडीए कैंप में ही रखना है, इसकी ज़्यादा चिंता किसको है, Nitish Kumar को है कि BJP को है? ज़्यादा चिंतित कौन है? क्योंकि वहीं से फिर क्लेम तैयार होगा कि दो सीटें हैं, अगर मान लीजिए एक एक सीट का बंटवारा होता है कि एक नीतीश अपने मन से भेज दे, एक BJP अपने मन से भेज दे, तो वहाँ पर फिर तय होगा अगर BJP को ज़्यादा चिंता होगी तो वो Upendra Kushwaha को उस सीट पर मैनेज करेंगे, नीतीश अपने मन से भेजेंगे। तो चिंता किसको ज़्यादा है कि उपेंद्र टिके रहें?
देखिए, ये आप बहुत गंभीर सवाल पूछ रहे हैं और गूढ़ सवाल पूछ रहे हैं।
जी जी।
मुझे लग रहा है कि चिंता BJP को ज्यादा है, लेकिन चिंता Nitish Kumar को भी कम नहीं होना चाहिए, ये भी इंपॉर्टेंट है।
हम्म हम्म हम्म
Nitish Kumar को ये नहीं भूलना चाहिए कि कि आ, कि लव और कुश कुर्मी और कुशवाहा वोट बैंक को साधे रखना उनके लिए भी बड़ी चुनौती।
ये नेता वही हैं। बिल्कुल।
Nitish Kumar को यह भी नहीं भूलना चाहिए कि इस चुनाव में कुशवाहा का बड़ा वोट बैंक आपके हाथों से फिसल चुका है। अगर ऐसा नहीं हुआ होता तो औरंगाबाद में यह स्थिति नहीं होती, ऐसा नहीं हुआ होता तो पाटलिपुत्रा की हार नहीं होती, ऐसा नहीं हुआ होता तो काराकाट में हार नहीं होती, ऐसा नहीं हुआ होता तो आरा में हार नहीं होती। तो ये समझ लीजिए चार सीट औरंगाबाद की वजह से चार सीट का नुकसान तो साफ दिखाई पड़ रहा है।
हम्म।
इसलिए ये कहना कि आप Upendra Kushwaha को तरजीह नहीं देंगे तो बहुत बड़ी भूल करेंगे। मुझे मुझे ये बहुत साफ दिखाई पड़ रहा है। इसलिए ये दोनों की जरूरत है और दोनों की जरूरत इसलिए भी है क्योंकि Nitish Kumar के लिए खासतौर पर विधानसभा चुनाव ज्यादा अहम है, इसलिए मुझे लगता है कि उनको अपने वोट बैंक को साधे रखना बहुत जरूरी है और अगर वो कुशवाहा को साधे नहीं रख पाएंगे Upendra Kushwaha के जरिए तो बड़ा नुकसान होगा। अब सवाल उठता है कि राजपूत और वैश्य में क्या किया जाए, ये भी एक बड़ा सवाल उठता है और ये गंभीर सवाल है क्योंकि राजपूत मतदाता भी बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी।
सवाल ये उठता है कि इस बार BJP के एक्सपेंशन में जो कैबिनेट बनाया गया उसमें बिहार को प्रतिनिधित्व तो मिला नहीं, तो कहा यह भी जा रहा है कि आरके सिंह को जगह मिल सकती है। तो आरके सिंह को जगह मिलती है, Upendra Kushwaha को जगह मिलती है, फिर रमा देवी का क्या होगा? क्योंकि वैश्य मतदाता भी BJP के मतदाता है, उनकी स्थिति क्या होगी, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये भी चर्चा का विषय है। सवाल ये भी उठ रहा है कि क्या Nitish Kumar भोला शर्मा को लेकर के मान जाएंगे, क्योंकि उनके दिमाग में यह चढ़ चुका है कि भोला शर्मा को राज्यसभा भेजा जाना चाहिए।
वो एकदम कहावत वो याद आ गई, एक अनार सौ बीमार।
<laughs> नहीं, ये ये हकीकत है।
जी।
लेकिन आप पॉलिटिकली चीजों को देखेंगे तो निश्चित तौर पर मुझे ये जो समझ में बात आती है कि चारों बहुत इंपॉर्टेंट है और चार में तो कुशवाहा बहुत इंपॉर्टेंट है, आरके सिंह भी इंपॉर्टेंट है परफॉर्मेंस के लिहाज से भी और जाति के भी लिहाज से। कुशवाहा भी बहुत इंपॉर्टेंट है जाति के लिहाज से भी और विधानसभा चुनाव है उसके लिहाज से भी। रमा देवी भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि वैश्य मतदाताओं को साधे रखने के लिए विधानसभा चुनाव में अगर आपने कोशिश नहीं की तो विधानसभा चुनाव में बड़ी दिक्कत हो जाएगी।
तो यहाँ पर मुझे लगता है फिर इस तरीके से होगा कि प्रियोरिटी में क्या है।
तो हाँ,
तो प्रियोरिटी जिस तरीके से आप बात कर रहे हैं और जो चिंताएं बता रहे हैं उस लिहाज से Upendra Kushwaha प्रियोरिटी में नजर आते हैं। और जो Upendra Kushwaha सहयोगी हैं, देखिए दो, दोनों लोग दावा भी नहीं कर सकते।
और और देखिए ए ए ए एक एक बहुत बड़ी बात है, Upendra Kushwaha माने नहीं माने, लेकिन इस बात से कौन इनकार कर सकता है कि अगर Upendra Kushwaha को कुछ नहीं मिला तो क्या वो राजनीति में अपनी प्रासंगिकता खोना चाहेंगे क्या? उनको लगेगा कि वो किसी तरफ नहीं है, किसी हाल में नहीं है, कोई उन पर ध्यान देने नहीं जा रहा है, तो उनके पास एकमात्र विकल्प बचता है कि वो आरजेडी में जाएंगे।
और जिस तरीके से आपने उनकी गतिविधियां बताई, लग भी रहा है कि वो आर पार की लड़ाई लड़ रहे हैं।
हाँ बिल्कुल आरजेडी में जाएंगे, और आरजेडी में जाएंगे तो आरजेडी उनको हाथों हाथ लेगी।
हाँ।
अब आप ये सोचिए, मुकेश सहनी जिस तरीके से हेलीकॉप्टर में घूमते हुए दिखाई पड़ते हैं, वैसे ही अगर Upendra Kushwaha हेलीकॉप्टर में घूमते हुए दिखाई पड़ेंगे तो कुशवाहा के बीच में मैसेज क्या जाएगा?
हम्म हम्म बिल्कुल।
जब तो ये एक बड़ा गंभीर सवाल।
और उससे तेजस्वी का वो मैसेज माई बाप वाला और ज्यादा मजबूत हो जाएगा।
वही कह रहा हूं, माई बाप माइक, माइक मतलब क मतलब कुशवाहा, माई में क जुड़ चुका है, ये आरजेडी के लोग कहना शुरू कर चुके हैं।
हम्म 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 जी।
इसलिए आपको अगर कुशवाहा को साधे रखना है और अपने साथ रखना है तो सम्राट चौधरी ठीक है, एक नेता है BJP के, लेकिन अगर आप पैन बिहार देखेंगे कि Upendra Kushwaha कुशवाहा के बड़े नेता हैं, इसलिए उनको साधे रखने के लिए।
हम्म हम्म
और
अब अभी मैंने कोई चिट्ठी भी देखी, पूर्व सांसद हैं मांझी करके, ना क्या नाम है मुझे पूरा नाम याद नहीं आ रहा है, उनकी बड़ी चिट्ठी वायरल हो रही है। उन्होंने सम्राट कुशवाहा को लेकर डिमांड की है कि अगला जो भी प्रदेश अध्यक्ष हो BJP का, वो काडर का ही आदमी हो, इस तरह की उन्होंने डिमांड भी की। तो सम्राट कुशवाहा के खिलाफ एक कहीं ना कहीं विद्रोह की या नेगेटिविटी की आवाज़ भी आने लगी है।
नहीं नहीं वो वो बात आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, क्योंकि ये कहा जा रहा है BJP के अंदर ये चर्चा का विषय है कि BJP जिस तरीके से सम्राट चौधरी से परफॉर्मेंस की उम्मीद कर रही थी, वो परफॉर्मेंस सम्राट चौधरी से मिली नहीं।
हम्म हम्म
सम्राट चौधरी का जो प्रभाव BJP को लग रहा था, BJP के शीर्ष नेताओं को, वो सम्राट चौधरी का प्रभाव कुशवाहा समाज में भी नहीं दिखा।
हम्म हम्म
कुशवाहा समाज को तोड़ने में लालू प्रसाद यादव बहुत हद तक कामयाब हुए हैं, नवादा में भी कामयाब हुए।
हम्म जी।
ये बात और है कि वहां आरजेडी से ही कोई विरोधी खड़ा हो गया जिसने विरोध कर दिया और उसने अच्छा वोट काट दिया, इसलिए BJP जीतने में कामयाब हो गई।
हम्म
लेकिन कुशवाहा वोट बैंक को बहुत हद तक साधने में लालू प्रसाद यादव कामयाब रहे।
हम्म
ऐसे में सवाल उठता है कि सम्राट चौधरी का प्रभाव कुशवाहा पर है, इस पर सवाल BJP के भीतर ही उठने लगा।
जी।
ये मैं सवाल नहीं उठा रहा हूं, और इसलिए कहा जा रहा है कि सम्राट चौधरी के साथ साथ Upendra Kushwaha को भी एनडीए फोल्ड में रखना बहुत जरूरी है, और एनडीए फोल्ड में रखने के लिए उनको अगर महत्वपूर्ण पद नहीं दिया गया तो वो एनडीए का साथ छोड़ सकते हैं और आरजेडी के साथ चले गए, और वो भी मुकेश सहनी की तरह हेलीकॉप्टर में मछली खाते देखे जाते हैं या कुछ फ्रूट्स खाते देखे जाते हैं, मान लीजिए नॉनवेज नहीं खाते होंगे, तो एक बड़ा मैसेज जाएगा।
हम्म बिल्कुल। हम्म जी।
फिर कुशवाहा को कोई कंफ्यूजन नहीं रह जाएगा कि जाना किधर है और करना क्या है।
हम्म। हम्म।
और जहां तक विधानसभा का चुनाव है तो विधानसभा का चुनाव बिल्कुल अलग होगा। इस, इस बार का चुनाव प्रधानमंत्री मोदी के चेहरे पर लड़ रहे थे तो एक बड़ा क्लैरिटी था, मोदी के नाम का एक मैजिक भी होता है, उसका एक फायदा भी होता है।
जी।
लेकिन जब आप विधानसभा चुनाव जाएंगे तो कहानी बिल्कुल उलट होगी, उसमें आपको जाति समीकरण साधना होगा, बहुत तरह की चीजों को साधना होगा।
बिल्कुल।
इसलिए राज्यसभा की सीटों को लेकर के आप देखेंगे तो निश्चित तौर पर आपको नजर आएगा कि BJP या एनडीए के सामने बड़ी उलझन है। सवाल यह है कि एनडीए के नेता, खासतौर पर Nitish Kumar और BJP के शीर्ष नेता इसको कैसे सुलझाते हैं, इस पर बहुत कुछ निर्भर करेगा।
हम्म।
नहीं तो Upendra Kushwaha की अगर नहीं सुनी गई तो मुझे तो साफ दिखाई पड़ता है कि Upendra Kushwaha फिर एनडीए छोड़ करके आरजेडी कैंप में जाएंगे, क्योंकि उनके पास और कोई विकल्प बचता भी नहीं।
हम्म। हम्म, बिल्कुल। तो बिहार में एक बार फिर दो राज्यसभा सीटों को लेकर ही सही, मगर चिंता की लकीरें खिंच गई हैं। BJP और Nitish Kumar कैंप दोनों में ही अब दो सीटें किसके हिस्से जाएंगी, दावेदार कई हैं। तो बिल्कुल देखना दिलचस्प होगा कि क्या समीकरण फिट बैठता है इन दो राज्यसभा सीटों के लिए। हमारी नज़र लगातार बनी रहेगी इस पूरे मसले पर। बहुत बहुत धन्यवाद।